हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ end to end encryption mode क्या होता है, या बोल सकते हैं WhatsApp में एंड टू एंड मैसेज क्या होता है, या बोल सकते हैं end to end encryption message होता क्या है। दोस्तों बहुत लोगों के मन में सवाल है कि WhatsApp में सिक्योरिटी है कि नहीं, या बोल सकते हैं end to end encryption WhatsApp में होता क्या है, इसका एक्चुअल में वर्क क्या है, ये कैसे यूज़ करते हैं, कैसे ये काम करता है और ये कहाँ ऑप्शन मिलता है आपको WhatsApp के अंदर। दोस्तों एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं आगे बताने वाला हूं आपको WhatsApp पे end to end encryption होता क्या है। दोस्तों End to End encryption एक, एक प्रोसेस होती है, उसमें होता क्या है दोस्तों, अगर उस End to End encryption को ऑन करके आप अपने कोई भी चीज़ सेंड करते हैं, चाहे मीडिया फाइल हो, चाहे आपके टेक्स्ट मैसेज हो, लोकेशन हो, या कुछ भी अगर आप भेजते हैं, तो भेजते जैसे ही आप वहाँ पर सेंड पे क्लिक करेंगे आप, उसके बाद वो इनक्रप्ट हो जाता है, या बोल सकते हैं एक बाइनरी लैंग्वेज में हो जाता है, या बोल सकते हैं कोई कंप्यूटर की भाषा में वो कन्वर्ट हो जाता है जिसको कोई रीड नहीं कर सकता। उसका जो पासवर्ड होगा, या बोल सकते हैं उसका डिजिटल पासवर्ड किसके पास होगा, उसने जिसको भेजा है, जो रिसीवर है बस वही उसको अनलॉक कर, मतलब वो अनलॉक करने की जरूरत नहीं होगी, बैक एंड पे सब वर्क होता है। बस जैसे ही वो जाएगा उस बंदे पे डिलीवर्ड होगा और वो वहाँ पर ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगा और वो वहाँ पर रीड करेगा। मतलब कि मान लीजिए अगर आपने मुझे कोई मैसेज भेजा, जैसे ही आप वहाँ पर सेंड पे क्लिक करेंगे, सेंड पे क्लिक होते ही वो ऑटोमेटिक encryption हो जाएगा, इनक्रिप्ट हो जाएगा, या बोल सकते हैं बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा। और जैसे ही वो मेरे पास आने वाला होगा, मेरे पास जैसे डिलीवर्ड होगा, वापस वो डिक्रिप्ट होगा और वो नॉर्मल लैंग्वेज में आएगा और वापस मुझे आ जाएगा। अगर आपको पता हो बाइनरी लैंग्वेज क्या होता है, अगर आप जानते होगे दोस्तों, तो कंप्यूटर लैंग्वेज में जब बाइनरी लैंग्वेज होती है, डिजिटल लैंग्वेज, तो कोई भी अगर मैसेज भेजा जाता है, लाइक मैंने यहाँ पर इंग्लिश में लिखा है, टेक्स्ट लिखा है हेलो, तो मैसेज सेंड होने के बाद वो बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाता है। WhatsApp में सिक्सटी डिजिट, सिक्सटी डिजिट का यूज़ करते हैं कोड को, जब दोनों डिजिट मैच होते हैं, मतलब जैसे कि आपने, आप और मुझे एक दूसरे को मैसेज कर रहे हैं, तो आपके पास भी वही सिक्सटी डिजिट कोड दिखेंगे जो मेरे पास WhatsApp पे दिख रहे होंगे आपके चैट पे, और जो मेरी चैट पे दिखेंगे वो आपके पास भी दिख रहे होंगे। मतलब दोनों बिल्कुल बराबर होंगे तो ही वो इनक्रिप्ट होता है, नहीं तो वो एरर शो कर देगा कि आपका इनक्रिप्टेड नहीं है दोस्तों। तो ये कैसे पता लगता है, तो उसके बारे में बता दूं। एक चीज़ और बता दूं, ये एक तरह का ऐसा सिस्टम होता है, मान लीजिए आपने किसी को बोला कि आप मैसेज भे-, आपने एक मैसेज मुझे भेजा, जैसे ही आपने मुझे मैसेज भेजा वहाँ पर एक लॉक लग जाता है ऑटोमेटिक, या बोल सकते हैं ताला लग जाता है। जैसे वो मेरे पास आएगा, या फिर बोल सकते हैं जिसको आपने भेजा उसके पास जाएगा, बिल्कुल जैसे डिलीवर्ड होगा वहाँ पर वो वापस अनलॉक हो जाएगा और जो भी उसका डेटा है आप इजीली वहाँ पर पढ़ पाएंगे जिनको आपने भेजा है। तो वो होता है end to end encryption mode. दोस्तों WhatsApp पे ये कैसे चेक करें कि आपके पास encryption मोड एनेबल है या नहीं है, या ये कहाँ पर आपको दिखता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं स्क्रीन शेयर करके लगा देता हूँ, मैं आपको बताता हूँ कैसे दिखेगा ये।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको WhatsApp पे कहाँ मिलेगा और कैसे चेक करेंगे, तो उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल के WhatsApp पे। WhatsApp पे जाने के बाद आपको कोई सी भी पर्टिकुलर एक चैट पे चले जाना है। लाइक मैं अपने ही नंबर पे एक चैट पे चले जाता हूँ, वहाँ पर आएंगे, नीचे की तरफ आएंगे, सबसे ऊपर आप सबसे ऊपर आएंगे तो आपको देखेंगे कि वहाँ पर एक मैसेज मिल रहा होगा जहाँ पर लिखा हुआ है message and calls are end to end encrypted, no one outside of this chat, no even WhatsApp can read और लिसन और देम। मतलब उन्होंने साफ-साफ जो कह दिया है कि इसको अगर आप इसको ऑन करके अगर किसी को कुछ भेजते हैं तो उसको कोई भी नहीं पढ़ सकता, इवन WhatsApp भी उसको रीड नहीं कर सकता। नॉर्मली इसको रीड बिल्कुल सेंड और रिसीवर ही पता कर पाएंगे कि इसमें क्या डेटा भेजा है और क्या था, उसके बाद बाकी और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं लग पाएगा। जैसे कि पहले क्या होता था, अगर आप नॉर्मल टेक्स्ट करते हैं, मान लीजिए आपने कोई नॉर्मल टेक्स्ट करा तो वो पहला मैसेज जाएगा आपके सर्विस प्रोवाइडर के पास, लाइक एयरटेल, जियो, आइडिया, जो भी आपके पास सिम होगी वो उसके पास जाएगा, वो वहाँ पर उसको रीड कर सकता है। रीड करने के बाद चाहे तो वो मतलब उसको पढ़ सकता है, पर आपका मैसेज वहाँ पर डिलीवर हो जाएगा, मतलब कोई सिक्योरिटी नहीं थी। बट अगर आप, आप End to End encryption के साथ भेजते हैं तो कोई भी मैसेज आपका कहीं तक कहीं कोई रीड नहीं कर सकता, फुल प्राइवेसी से वो मैसेज जाएगा, इवन WhatsApp भी उसको रीड नहीं कर पाएगी। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको ये ऑप्शन मिलने का वाला है, ये तो मैंने बता दिया आपको दिखेगा कैसा कि अगर ये वहाँ पर ऑन होगा। तो अगर आपको पता करना हो कि जो मैंने पहले ही बताया कि एंड टू एंड जो encryption कोड है वो पता करना हो तो कैसे पता करें, तो उसके लिए आपको करना क्या है, WhatsApp की प्रोफाइल पे जाना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद आप ऊपर की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है encryption का। encryption पे जाएंगे तो आप देखेंगे वेरीफाई सिक्योरिटी कोड आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देखेंगे 60 वर्ड के ये डिजिट है, 60 डिजिट हैं ये आपको दिख रहे होंगे। अगर आप काउंट करेंगे तो ये 60 डिजिट होंगे। ये क्या होगा दोस्तों, यही डिजिट आप जैसे मान लो ये मेरा नंबर दूसरे मोबाइल का है तो यही की यही सेम डिजिट मेरे इस नंबर पे दिख रहे होंगे, तब जाके दोनों End to End encryption होंगे। लाइक अगर आप मुझे मैसेज भेजेंगे तो आपके पास भी यही कोड दिखेगा और मेरे पास भी यही कोड दिखेगा, तो मतलब आपका जो चैट है End to End encryption है, कोई भी इसमें कोई दिक्कत नहीं है और पूरा डेटा आपका सिक्योरिटी से जाएगा। अब मैं आपको ये तो हो गया, मैं दोनों का आपको स्क्रीनशॉट लेके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने दोनों चैट लगा दी हैं, एक मेरे दूसरे WhatsApp पे और एक मेरे दूसरे WhatsApp पे, मतलब दोनों कन्वर्जेशन दोनों आपस में ही कर रहे हैं, फिर भी अब आप देख रहे हैं दोनों के कोड बिल्कुल सेम है। मतलब ये End to End encryption में मैसेज है, या बोल सकते हैं ये जो चैट है End to End encryption है, मतलब इसमें कोई भी अगर मैं कुछ डेटा भेजूंगा तो उसको कोई भी रीड नहीं कर पाएगा, इवन कोई बीच में WhatsApp तक उसको रीड नहीं कर पाएगा। ये होती है प्राइवेसी वाला End to End encryption. बहुत सारी ऐप्स आजकल इन चीज़ को सपोर्ट कर रही हैं, लाइक सिग्नल्स ऐप हो गई एंड बहुत सारी चैट ऐप्स इसको सपोर्ट करती हैं ताकि कोई भी डेटा आपका लीक ना हो और प्राइवेसी बिल्कुल बनी रहे दोस्तों। तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।